यह रोता विलकता वेक्ती यदुवनसी समाज का प्रमोध यादव है जिसकी दुधारू गाए की करेंट की चपेट में आने से मौत हो गई है यह चावनी चेतर की वाड नमबर पाँच का बंगाली टोला है जहां बीते तीन दिन के अंदर दो गवनसीय पसुओं की बिजली की तार के चपेटे में आने से मौत हो गई है एक बाइस तारीक को धंधार पोखर के सामने इस्तेत बिजली तारक से सटने से राजेस्वर यादों के भैंस की मौत हो गई थी तोहीं दूसरा 24 की देर साम को प्रमोध यादों की दुधारू गाए की मौत हो गई है पसू के साहरे जीवी को पार्जन करने वाले गौालों का रो रोकर बुरा हाल है पसू के मरने से हुई शती को बताते हुए उन्होंने प्रसासन से मौबजे की मांग की है क्या चाहते है वहीं अस्थानिये लोग भी करेंट के चपेट में आकर हुई जानवरों की मौत से नाराज है हलाकि संदर्ब में बिदूद विभाग के कारेपालक अवियंता देशराज जी ने सरकारी प्रवधान और परकिरिया के तहत मिलने वाले मौबजा को देने की बात कही है जो घटना घटा है बंगाली टोला डिसी राम के घर के आज पास के घटना है यहां पर एक गुवाला है उसका गाये घुमते घुमते यहां पर तार रखा हुआ है जो दिन पहले की घटना है बंगाली टोला धंदाब पोकर के पास भी एक गुवाला का भाइश वहां पर गुजर रहे थी और वहां के पूल जो है पूल से तार कनेक्शन के क्या था कैसा था वहां पर भाइश शटी और वहां पर भी भाइश अस्वोट डेट कर गए तो विजली विभा कल अप्रवाही तो है इस पर क्यार किया जाए तो हो सकता है जानवर मराय कल दिन आदमी का भी जानले हुआ ह अधमला हो सकता है जचे पूला हो सकता है